भाई कैसे देखते हैं चंपाई सोरेन के फैसले को? आपको धक्का लगा, नाराज़ हुए या थोड़ा गुस्सा आया कि नहीं नहीं छोड़ना चाहिए, कैसा महसूस हुआ?
नहीं, थोड़ा नाराज़ तो लग गया, गुस्सा तो क्या, गुस्सा का तो बात ही नहीं है, थोड़ा नाराज़ लग गया। इतना दिन जब वो राजनीति किया है ना, चालीस साल JMM से अचानक बदली किया तो थोड़ा नाराज़ तो लगेगा ही।
हम्म। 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 छः बार तो इनको जिताया चुनाव में, सब लोग विधायक बने छः बार, है ना?
हाँ हाँ।
तो छः बार जो वोटर, जो JMM का वोटर था, वो लोग वोट दिया, तो अभी आपको लगता है कि वो सब वोटर अभी इनको जब बीजेपी में चल गए तो वोट देगा?
देखिए, जैसे उम्मीद तो लग रहा है कि
अभी, अभी माहौल कैसा लग रहा है? मतलब हवा है चंपाई सोरेन का कि अब लग रहा है कि नहीं बीजेपी में चल गए तो मामला खराब हो गया? क्या लग रहा है, हवा हुआ बरकरार है, निकलेगा चौबीस का चुनाव कि नहीं Saraikela से?
हेमंत अगर यहाँ से चुनाव लड़ेगा तो ज़्यादा वोट से हार जीत नहीं होगा, थोड़ा वोट से ही हार जीत होगा।
हम्म। अच्छा, हेमंत का चर्चा है क्या कि वो Saraikela से चुनाव लड़ेंगे?
वैसे तो सुना है कि उसको भी थोड़ा पार्टी ने अचानक वो बदल दिया नेताजी, बीजेपी में चल गया तो उसको उसको भी नाराज़ हो गया।
हाँ। हाँ। तो नाराज हो गए,
उस नाराज़ से वो बोला है कि हम चुनाव लड़ेंगे यहाँ से। यहाँ का वोटर जो है ना, वो लोग का मन टूट गया है।
हाँ।
अभी हेमंत को भी, हेमंत को भी वोट मिलेगा, इसको भी वोट मिलेगा, लेकिन कम वोट में हार जीत होगा।
नमस्कार, हमारा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं द फोर्थ पिलर का नया नवेला सेगमेंट जनमत यात्रा। आप सोच रहे होंगे कि भाई माथे पर गमछी क्यों है? गमछी इसलिए है क्योंकि धूप बहुत ज़बरदस्त है और इसी धूप में तप रहे हैं ये आदिवासी भाई। और इस वक्त हम जहां हैं वो चंपाई सोरेन का गांव है। बिल्कुल इस वक्त यहाँ से ठीक दो कदम पीछे चंपाई सोरेन यहीं रहते हैं। इनका ये पारंपरिक गांव है। बीते चालीस सालों की राजनीति उन्होंने यहीं रहकर की है। कैसा है मिजाज उनके गांव के लोगों का जब वे यानी चंपाई सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा की राजनीति को छोड़कर अलविदा कहकर बीजेपी में गए हैं? पहले तो ये बताइए कि आप साइकिल लेके कहाँ जा रहे हैं? ऊपर से ये कड़ी लगाए हैं, पानी ढो रहे हैं।
सर, हम तो पानी लेने गया था।
क्या नाम हुआ आपका?
संतोष मुर्मू।
तो संतोष जी बताइए कि मतलब चंपाई जी के घर के ठीक आगे वाला घर है आपका?
हाँ हाँ, हमारा घर है।
तो आप पानी लाने दूसरी जगह जा रहे हैं?
नहीं, अपना इधर गांव सर थोड़ा ये में है, सामने में है।
कि आपके घर में नल नहीं है?
नल नहीं, कुआं है।
तो नल नहीं है?
नल नहीं है।
तो नल का पानी मतलब कुआं का पानी आप लोग नहीं पीते हैं?
नहीं, ये हम लोग पीता है और धोने के लिए, नहाने के लिए कुआं का पानी है।
हाँ, कुआं का पानी।
हाँ।
अच्छा ये बताइए कि ढेर लोग बोला कि अभी चंपाई सोरेन चालीस साल तक राजनीति किए गुरुजी का पार्टी में रह के, अब फिर चालीस साल बाद छोड़ के अचानक से बीजेपी में चल गए, तो आप लोग को लग रहा है फैसला ठीक किए कि मतलब जल्दबाजी में लेके फैसला गलत कर दिए?
हाँ। हाँ। देखिए, हम लोग का कहने का मतलब ये है, मैंने चालीस साल जब JMM से चुनाव लड़ा, जीत गया छः बार, और अचानक मैंने बदली हो गई, बीजेपी में चल गया, तो गांव का आदमी कदम नहीं बोल सकता है, मेरा हिसाब से थोड़ा गलत हो गया, गलत हो गया।
हम्म। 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 गलत हो गया।
इसको अभी लास्ट सीजन में इसको नहीं बदली नहीं करना चाहिए था,
हम्म। समय चुनाव के पहले ऐसे नहीं करना चाहिए।
नहीं नहीं करना चाहिए था।
अच्छा संतोष, थोड़ा चलें हम चलते चलते बात कर लें थोड़ा ठंडा में।
हाँ
हम कह रहे हैं कि जब मुख्यमंत्री बने थे, हेमंत जी चले गए जेल, फिर मुख्यमंत्री बनाने का फैसला हुआ चंपाई जी को, कैसा लगा?
हाँ हाँ।
आप लोग तो गांव वाले हैं, कैसा था माहौल थोड़ा गांव का उस समय?
माहौल देखिए, यहाँ का जो जितना बासिंदा है, मैंने दादा का घर भी गया और उसको उसको परिवार से उसको बोला कि आप इतना दिन राजनीति किया, जेएमएम से चुनाव लड़ा, जीत गया आप, हम लोग जीताया, आप अभी बीजेपी में मत जाइए।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
पहले एक बार बोला था उसको जाके, तो वो बोला ठीक है, हम नहीं, ऐसे हम दिल्ली गया था, मेरा बेटी वहाँ पर है, पढ़ रही है, तो हाँ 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 तो मैंने उसे मैंने देखने गया था मेरा बेटी को बोला, तो वहाँ पर आके बोला हम पार्टी नहीं बदलेंगे, जेएमएम में रहेंगे,
अच्छा। हम्म। हम्म। वो जब एक बार हल्ला हुआ कि भाई जा गए हैं दिल्ली गए हैं दिल्ली गए हैं। हाँ। हाँ। अच्छा, गांव आए तो फिर वो बात बोले कि हम पार्टी नहीं बदलेंगे।
नहीं बदलेंगे।
हाँ।
फिर दो दिन बाद जो अब चल गया, दो दिन तीन दिन के बाद फिर रांची चल गया, रांची से दिल्ली चल गया, दिल्ली से फिर रिपोर्ट आ गया कि अभी तो मोबाइल मोबाइल में मोबाइल के हाँ, तो अचानक हम लोग को सुने पड़ गया कि वो बीजेपी में शामिल हो गया।
हाँ। मोबाइल का ज़माना है, सब कुछ मोबाइले पर आ जाता है। हाँ। तो आप लोग को जब ये खबर आया, जैसे गांव में तो एकदम हल्ला मच गया होगा फिर तो, कि भाई अब जेएमएम छोड़ दिए, जेएमएम जो मतलब गुरुजी का पार्टी छोड़ दिए।
हाँ हाँ, छोड़ दिया तो
तो आप कैसे देखते हैं संतोष भाई, कैसे देखते हैं चंपाई सोरेन के फैसले को? आपको धक्का लगा, नाराज़ हुए या थोड़ा गुस्सा आया कि नहीं नहीं छोड़ना चाहिए, कैसा महसूस हुआ?
नहीं, थोड़ा नाराज़ तो लग गया, गुस्सा तो क्या, गुस्सा का तो बात ही नहीं है, थोड़ा नाराज़ लग गया। इतना दिन जब वो राजनीति किया है ना, चालीस साल जेएमएम से, अचानक बदली किया तो थोड़ा नाराज़ तो लगेगा ही।
हम्म। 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 हम्म।
हम लोग एक छोटा एक बचपन से बड़ा हो गया जेएमएम वोट देते देते हुए जेएमएम।
हम्म। अच्छा, पूरा गांव लगभग ठीक ठाक वोट देता है जेएमएम को एकदम।
हाँ, सब कोई जीता है यहाँ पर, यहाँ पर सब नेताजी को वोट देता है।
हाँ। तो अब आप बताइए एक बात, चालीस साल तक तो चंपाई बाबा, चंपाई दादा रहे इधर दिसोम गुरु वाला पार्टी में, गुरुजी वाला पार्टी में, अब आ गए बीजेपी में, तो आप लोग अब वोट जेएमएम तरफ देंगे कि अब चंपाई दादा जिधर जाएंगे उधरे वोट देंगे, बीजेपी में देंगे?
हाँ हाँ हाँ।
मतलब पूछ रहे हैं ऐसे कहा कि
देखिए अभी देखिए अब गांव में है तो इन्हीं को देना होगा।
हाँ।
गांव में है जब विधायक तो दू, दूसरा को कह देंगे।
हम्म। लेकिन जो जेएमएम वाला जो वोटर था, जो जेएमएम को वोट करता था चुनाव में हर बार, छः बार तो इनको जिताया चुनाव में, सब लोग विधायक बने छः बार, है ना?
हाँ हाँ।
तो छः बार जो वोटर, जो जेएमएम का वोटर था, वो लोग वोट दिया, तो अभी आपको लगता है कि वो सब वोटर अभी इनको जब बीजेपी में चल गए तो वोट देगा?
देखिए जैसे उम्मीद तो लग रहा है कि माने जितना पहले जेएमएम का वोटर था माने इन्हीं को वोट मिलेगा यहाँ का।
हम्म मतलब जेएमएम जिसको यहाँ चुनाव में खड़ा करेगी वो चुनाव हार जाएगा वो आदमी।
देखिए वो तो हम बोल नहीं सकता है हारेगा जीतेगा, है ना।
हाँ।
पहले भी जैसे यहाँ पर दादा जो यहाँ पर नेताजी जेएमएम में था और कोई बीजेपी से लड़ा था तो ज़्यादा वोट से हार जीत नहीं हुआ है।
हाँ। हम्म। हम्म।
जैसे लक्ष्मण लक्ष्मण टुडू खड़ा हुआ था, गणेश माली खड़ा हुआ था, वो बारह सौ पंद्रह सौ बारह पंद्रह सौ वोट में हार जीत हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अभी
हम्म हम्म हम्म। पिछले बार लगभग पंद्रह हजार के वोट से जीते थे दो हज़ार उन्नीस में गणेश महाली।
हम पंद्रह बीस हज़ार वोट में, हाँ दो हज़ार उन्नीस में कम से कम गणेश माली बीस हज़ार वोट से हारा था लगभग।
हम्म हम्म।
तो अभी दे
अभी लग रहा है, क्या लग रहा है बीजेपी का टिकट पे ही चुनाव लड़ेंगे अभी पहला बार?
अभी
ठीक है, छः बार तो जीते जेएमएम के टिकट पर, तो सातवां बार जब ये चुनाव लड़ने जा रहे हैं।
अभी देखिए हेमंत अगर यहाँ से चुनाव लड़ेगा तो ज़्यादा वोट से हार जीत नहीं होगा, थोड़ा वोट से ही हार जीत होगा।
हम्म। अच्छा, हेमंत दा का चर्चा है क्या कि वो Saraikela से चुनाव लड़ेंगे?
वैसे तो सुना है कि उसको भी थोड़ा पार्टी ने अचानक वो बदल दिया नेताजी, बीजेपी में चल गया तो उसको उसको भी नाराज़ हो गया।
हाँ। हाँ। तो नाराज हो गए।
उस नाराज़ से वो बोला है कि हम चुनाव लड़ेंगे यहाँ से। देखिए अभी तो मोबाइल ज़माना है।
अच्छा, ये खबर आप लोग को है कि हेमंत सोरेन खुद यहाँ से चुनाव लड़ेंगे Saraikela विधानसभा से चंपाई सोरेन के खिलाफ?
देखिए अभी तक तो डिसाइड नहीं हुआ है।
हाँ, लेकिन इस तरह का खबर है आप लोग के बीच में।
हाँ, इस तरह का खबर है।
तो मान लीजिए जब दो लोग खड़ा होंगे, हेमंत सोरेन और चंपाई सोरेन, तो फिर किधर आप लोग जाएंगे? मतलब ऐसे हम पूछ रहे हैं, मोटा मोटी लोग किधर जाएगा?
देखिए हम लोग को तो गांव का जब नेता जी है गांव का है तो इन्हीं को देना होगा।
हम्म, और लेकिन फिर भी Saraikela वाला लोग, पूरा विधानसभा के लोग फिर किधर चल जाएगा?
तो देखिए उतना तो हमको जानकारी नहीं है, वो पूरा विधायक मैंने विधानसभा का।
फिर भी अभी माहौल कैसा लग रहा है? मतलब हवा है चंपाई सोरेन का कि अब लग रहा है कि नहीं बीजेपी में चल गए तो मामला खराब हो गया? क्या लग रहा है, हवा हुआ बरकरार है, निकलेगा चौबीस का चुनाव कि नहीं Saraikela से?
देखिए अभी बोलना मुश्किल है अभी, काहे कि अभी तरफ वोटर वोटर जो जितना यहाँ का वोटर जो है ना, वो लोग का मन टूट गया है अभी।
मुश्किल है बोलना। हाँ,
हेमंत को भी, हेमंत को भी वोट मिलेगा, इसको भी वोट मिलेगा, लेकिन कम वोट में हार जीत होगा।
कम मार्जिन से आदमी चुनाव हारेगा जीतेगा ना।
हाँ हाँ, कम वोट से।
चलिए, तो आप पहले पानी पहुंचाइए, आपको ढेर देर हम खड़ा कर लिए धूप में, ठीक है?
ठीक ठीक।
और हम फिर आएंगे आपके विधान आपके इस गांव में फिर से एक बार आपसे बातचीत करने के लिए, बाकी लोगों से बातचीत करने। बहुत बहुत शुक्रिया संतोष भाई। तो ये चंपाई सोरेन का गांव है और गांव की स्थिति आप देख लीजिए कि ठीक है, जो बुनियादी सुविधाएं हैं वो सुविधाएं तो हैं ही, लेकिन इन तमाम सुविधाओं में एक नमूना ये भी है कि भाई देखिए उनके घर के ठीक सामने वाले घर में चापानल की व्यवस्था नहीं है। आ, वो जो है दूर से जा रहे हैं, पानी लेकर के आ रहे हैं। पर ठीक है, उनके घर में कुआं है, पीने की पानी नहीं है चापानल से, तो वे चापानल से पानी लेके आ रहे हैं। पर जो मूल बात है, जो राजनीतिक बातचीत है, वो बातचीत बस इतनी भर नहीं है कि चंपाई सोरेन बीजेपी में चले गए हैं, इसका प्रभाव बहुत व्यापक होगा। खबर तो ये भी है इन्हीं आदिवासियों के बीच कि चंपाई सोरेन के खिलाफ इस बार हेमंत सोरेन भी चुनाव लड़ेंगे। ये चर्चाएं हैं और इस तरह की चर्चा आदिवासी समाज में चल रही है, ये चर्चा Saraikela विधानसभा में चल रही है, ये चर्चा खुद चंपाई सोरेन के गांव जिलिंगोड़ा में चल रही है। और देखना होगा कि भाई इस बार जब चंपाई सोरेन पहली बार, मतलब 40 वर्षों की अपनी राजनीतिक इतिहास में जब वे पहली बार जेएमएम का दामन छोड़कर बीजेपी को उन्होंने गले लगाया है, तब क्या वे बीजेपी के टिकट पर ये Saraikela विधानसभा की सीट निकाल पाते हैं या नहीं। उन्नीस सौ इक्यानवे में जीते, पंचानवे में जीती, 2000 हारे, फिर इसके बाद से कभी नहीं हारे। मतलब 2005 जीते, 9 जीते, 14 जीते, 19 जीते, पर 24 का रणक्षेत्र वे जीत पाते हैं या नहीं, ये देखना दिलचस्प होगा। आप देख रहे थे the fourth pillar, the fourth pillar का नया नवेला सेगमेंट जनमत यात्रा। मेरा नाम है आकाश और कैमरे के पीछे हैं विक्की। शुक्रिया।